जैसा कि आप देख रहे हैं कि हमारे सामने वो खड़े हैं जिन्होंने बहुत लंबे समय तक देश की सेवा सैनिक के तौर पर की है और ये सब लोग अग्निपथ योजना का विरोध कर रहे हैं। तो चलिए हम इन्हीं से कुछ बात करते हैं इस योजना को लेकर के। तो सबसे पहले आप अपना नाम बताइए और थोड़ा ये अपना परिचय दीजिए कि आपने क्या किया, सेना में किस भूमिका में रहे।
Dinesh Sangwan, director Sangwan defence academy Rohtak, और मैं नेवी में था, सबमरीन में। मैं सबसे पहले तो ये बताना चाहता हूँ कि चार साल में, जिसमें एक साल तो छुट्टी हो जाएगी बच्चों की, और कितनी training कर पाएगा और क्या कर पाएगा वो देश के लिए। नॉट ओनली ये देश के लिए ख़राब है, बल्कि देश की सुरक्षा और बच्चों के लिए, दोनों के लिए ख़राब है ये।
अच्छा, आप नेवी में आपने आप कहा कह रहे हैं कि आप कहाँ आपने काम किया है, तो थोड़ा ये बताइए कि नेवी में जो कहा जा रहा है कि छः महीने की training में हम आपको सैनिक बना देंगे, Agniveer बना देंगे, तो नेवी में एक मुकम्मल नाविक बनने के लिए, सेलर बनने के लिए कितना समय लगता है?
सर, जो training करने के लिए स्टार्टिंग में कर, कम से कम दो से ढाई साल की training होती है। पहले बेसिक training होती है, उसके बाद प्रोफेशनल training होती है, उसके बाद स्पेशलाइजेशन होता है। तब तक उनका रिटायरमेंट आने का टाइम हो जाएगा। हम तो मेन यही कहना चाहते हैं कि कम से कम जो बच्चे सुसाइड कर रहे हैं, जिनका आर्मी का फिजिकल हो चुका है, टेस्ट हो चुका है, टेस्ट नहीं लिया जा रहा, उनका टेस्ट लिया जाना चाहिए। एयरफोर्स का जिनका test, physical, medical, psychological, group discussion, उनकी ज्वाइनिंग करवानी चाहिए। और जिनका एयरफोर्स का टेस्ट हो चुका है उनका रिजल्ट आना चाहिए। तो कम से कम पहले जो पुराने बच्चे हैं उनकी ज्वाइनिंग करवाओ और टीओडी कानून को वापस लो।
वो तो कह रहे हैं कि वो तो कह रहे हैं कि जिसके अंदर जज्बा होता है, जिसके अंदर जुनून होता है, वही देश सेवा में आता है, रोजगार के लिए नहीं।
आज मुझे रिटायरमेंट होकर के भी लगभग दस साल हो चुके हैं। मेरा मेरी जज्बात किसी से कम लग रही है आपको? आज हमारे साहब खड़े हैं, कैप्टन साहब खड़े हैं, हमारे सूबेदार मेजर साहब खड़े हैं, आपको जज्बात कम लग रहे हैं क्या? ये पचास पचास साल के क्रिकेटर खेल सकते हैं, छक्के मार सकते हैं, पर तो पैंतीस साल का जवान बूढ़ा हो जाता है क्या? एवरेज जो फौज की एज है लगभग पैंतीस अड़तीस साल में रिटायरमेंट हो जाता है, ठीक है? क्या वो बूढ़ा हो जाएगा पैंतीस साल में? अरे घोड़े जैसा रहता है फौजी, कभी बूढ़ा नहीं होता भाई साहब, जवान जवान रहता हमेशा। ये टोटल जो है निकम्मी सरकार है, इसने पहले पैरामिलिट्री की फोर्स के ऊपर की जो पेंशन के ऊपर हथौड़ा मारा और दूसरा हथौड़ा अब, क्योंकि ये बोझ नहीं उठा पा रहे, ये सेना का जो पेंशन का बोझ है, मेडिकल फैसिलिटी का बोझ है, ये बोझ नहीं ले पा रहे। इसलिए ये बोझ से बचने के लिए जो निकम्मा होता है रास्ता काटता है, वो रास्ता पूरा नहीं करता। ये रास्ता काटने वाली सरकार है और इसने ये गलत निर्णय निर्णय लिया है। इसकी ताबूत में ये आखिरी कील होगी।
आप अपना नाम बताइए और पहले बताइए कि आपने कितने साल सेना, सेना में सेवा की।
मैं सूबेदार मेजर लालचंद यादव एपीटीसी कोर से, और मैं 28 सेल 28 साल सेवा करके मैं सेवानिवृत्त हुआ हूँ।
इस इस योजना के समर्थन वाले कह रहे हैं कि सेना में सैनिकों से ज़्यादा टेक्नोलॉजी की ज़रूरत है, टेक्नोलॉजी कम हो गई है, तो इस पे आप क्या कहेंगे? इसलिए ये योजना लाई गई।
देखिए भाई साहब, ऐसा है कि सेना में टेक्नोलॉजी की आवश्यकता है, क्योंकि आजकल आधुनिक का ज़माना इलेक्ट्रॉनिक वैसे हो गया, लेकिन उसको भी ऑपरेट करने के लिए तो सैनिक ही चाहिए, मानव ही चाहिए।
उसके लिए वो कह रहे हैं कि 25 प्रतिशत हम चार साल बाद ले लेंगे।
ये 25 साल बाद जो जिसको लेंगे ना 25 प्रतिशत, ये उनके अंदर उतना ज्ञान पैदा होना बहुत मुश्किल है। क्योंकि जब ये एक बात बताइए, एमबीबीएस डॉक्टर या इंजीनियर जो बनता है वो पढ़ाई करने के लिए कितना समय लगाता है, तो ये चार साल में क्या उसको इंजीनियर या डॉक्टर बना देंगे या उसको क्वालिफाइड कर देंगे? क्योंकि मैकेनिज्म का जो सिस्टम है वो एक बहुत ही बारीकी से वो जो है पढ़ना पड़ता है। तो जबकि आज भी क्या नाम जो है, यदि अगर किसी भी डिपार्टमेंट में अगर भर्ती होता है, उसकी डेढ़ डेढ़ दो दो ढाई ढाई साल तक की तो उसकी training होती है। पहले बेसिक training जो है छः महीने की होती है, यानी कि आपने एक डंडा पकड़ करके चौकीदार ही खड़ा करके रखना है तो वो छः महीने की training में हो सकता है, क्योंकि उसको बाकी कोई जानकारी की जरूरत नहीं है, क्योंकि वो उसको जो है आंख बंद करके खड़ा कर दो कि हाँ ये दरवाज़ा है, आपने इस दरवाजे की ही रक्षा करनी है।
आपने इतनी लंबी सेवा की है तो जो आपके अंदर जज्बा देश को लेकर के है, जिसको कहा जाता है कि सेना में एक अमूर्त किस्म की भावना होती है जिसे नाम, नमक, निशान कहा जाता है, ये केवल चार साल के अंदर पैदा हो जाएगी?
जी। नहीं हो सकता। उस सैनिक के अंदर ना तो राष्ट्र के प्रति इतनी सद्भावना आ सकती, राष्ट्र के प्रति प्रेम नहीं पैदा हो सकता। राष्ट्र के प्रति प्रेम जागृत करने के लिए बहुत सारी कठिनाइयों से गुजरना पड़ता है और वो कठिनाइयों से वो वंचित रहेगा, उसको वो उसका आभास ही नहीं होगा, वो लड़ाई लड़ने के लिए भी सक्षम नहीं होगा। मैं इतने दावे के साथ कहता हूँ, मेरा ये अनुभव है, क्योंकि लड़ाई के लिए जो सैनिक तैयार होता है सीमा पर जाने के लिए, उस सैनिक को तैयार करने वाले हम लोग हैं। APTC army physical training corps के सैनिक होते हैं और वही सैनिक को दिशा और दशा देते हैं कि सैनिक के अंदर क्या जज्बा और कैसा और किस प्रकार का होना चाहिए। अब ये बताइए, जब जिस सैनिक को चार साल चार साल में तो उसको अपने बॉडी को मेंटेन करने के लिए, उसका शरीर का डिसिप्लिन सुधारने के लिए लग जाएगा और एक साल तो उसका छुट्टी में बीत जाएगा।
आपने बहुत अच्छा, आप कह रहे हैं कि आर्मी फिजिकल training सेंटर में आपने एक प्रशिक्षण का काम किया है, तो ये जो लोग कह रहे हैं महिंद्रा, टाटा, अंबानी कि जब वहां से आएंगे तो इतने ज़्यादा वो प्रबल होंगे कि हम उनको अपने जगह पे नौकरी देंगे, तो इनका कहने का क्या मतलब है?
बहुत दुर्भाग्य की बात है, ये हमारे देश के defence मिनिस्टर श्री राजनाथ जी को ये सोचना चाहिए था कि देश के सैनिक को इतना नीचे गिरा देंगे, उसको चौकीदार बना करके खड़ा कर देंगे, बस और कुछ नहीं चाहिए। इन्होंने बहुत गलत किया है।
आपका नाम और आपने सेना में कौन सी भूमिका अदा की?
मैं बाल किशन यादव, उत्तर प्रदेश सोनभद्र, और सेना में जो आर्मी मेडिकल कोर में होता है, जो ड्यूटियाँ होती, ज़्यादातर हमने इंस्ट्रक्टर का ही ड्यूटी काम किया वहाँ। जी।
तो ये कहा जा रहा है कि सरकारी खजाना बहुत ज़्यादा सेना पर खर्च हो रहा है और जब हम सैनिकों की संख्या, सैनिकों केवल चार साल की नौकरी देंगे और उनकी संख्या कम कर देंगे और सरकारी खजाना बचेगा, इस पर आपकी क्या राय है?
देखिए, सरकार है, अगर ज़्यादा खर्चा पड़ रहा है सरकार पे तो एनसीसी भी कराया जा रहा है तीन साल का। अगर तीन साल का एनसीसी करा के ट्रेंड, वो भी बच्चा हो भी फायरिंग करता है, वो भी गोली चलाता है, तो क्या ज़रूरत है चार साल की? उन्हीं तीन साल वालों को भेज दीजिए, इनको रहने दीजिए। नंबर एक। नंबर दो, देखिए सेना एक ऐसी संस्था है कि 26 जनवरी 15 अगस्त को राष्ट्रपति और प्रधानमंत्री सलूट लेते हैं, कहीं न कहीं बहुत सम्मानित हमारा क्षेत्र है।
रही बात अब चार साल की, चार साल में तैयार नहीं होता सैनिक। सैनिक जितनी सर्विस करता है उतना लास्ट तक उसकी training होती रहती है।